Hello Everyone, Students, आज हम लोग बात करेंगे ग्रे प्रबंद के बारे में, जो आपका यूनिट है और उसमें ही एक चाप्टर होता है जिसे हम कहते हैं मुद्रा प्रबंदन के बारे में सो मुद्रा प्रबंदन जब भी हम बात करते हैं तो हमेशा बात करनी चाहिए शुरुवात करनी चाहिए उसकी आय से जो परिवार की जो आय है उसमें क्या चीज़े आती है तो आय क्या होता है किसी भी व्यक्ति को अपने प्रयत्न सेवा या संपति के उप्योग के बदले कि इसी निश्चित अब्धी के अंदर जो द्रव्य प्राप्त होता है उसको हम आई कहते हैं सो आई जो होते हैं वो आपके तीन प्रकार के होते हैं पहला होता है मौद्रिक या मौद्रिक आई दूसरा होता है वास्तिविक आई और तीसरा होता है मांसिक आई सो पहला हम बात करते हैं मौद्रिक आय के बारे में ठीक है तो मौद्रिक आय क्या होता है एक निश्चित समय में परिवाल को जो मुद्रा के रूप में जो आय प्राप्थ होता है उसे हम मौद्रिक आय कहते हैं जैसे कि किसी भी तरह से प्राप्त हो आर्थिक क्रियाओं के बदले हो जैसे नौकरी, क्रिशी, उद्योग या धन्दा या मजदूरी इस किसी भी अवस्था में अगर हम मुद्रा प्राप्त हो रहा है तो उसको मौद्रिक आये कहते हैं कुछ अवस्थाओं में परिवार को बिना आर्थिक प्रियत्निक किये भी मौद्रिक आये प्राप्त होती है जैसे पैत्रिक संपती के सिप्राप्त आये या मकान के किराये या क्रिशी भूमी के आये या लगान इन सबसे भी मिल सकता है दुखसरा हम बात करते हैं वास्तिविक आये के बारे में ये आये जो परिवार को निश्चित अवदी में बस्तुओं एवं सेवाओं के प्रवाह से प्राप्त होती है उसको हम वास्तिविक आये कहते है जिसमें ये जो मुद्राय होती है बिना खर्च किये हमें मिल जाती ह इसलिए इसको हम वास्तिविक आय कहते हैं वास्तिविक आय और मौद्रिक आय में difference क्या है वास्तिविक आय में हमें निशुर्ग सेवा या वस्तुवे मिल जाती है और मौद्रिक आय में हमें खर्च करके प्राफ वस्तुवे या सेवा या मिलती है ठीक है तो ये दोनों में आपका difference है फिर जब हम वास्तिविक आय के बारे में बात करते हैं तो हम एक और बात करते हैं पहले मांसिक आय किसे पहले हम लोग जो वास्तिविक आय है उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं ये जो होता है ये आपके दो प्रकार के होता है एक ह जो सेवाओं जैसे वेवस्तुएं या सेवाएं जो आती हैं जिन में परिवार बिना पैसे खर्च किये ही प्राप्त करता है जैसे वेतन के साथ जैसे अगर सिंपल जैसे प्रत्यक्ष आये में क्या क्या आएगा वेतन के साथ MP, MLA, IAS, PCS को क्या होता है निश्रल चिकट्सा स थोक्ष्क आएं इसलिए हु dual थ už फोन और छिक्ष। यह सब अनाज में पेत्रक मकान हैं या इसलिए के ऑरें के सेवा हैं जिसके बतन धोना खाना बनाना कपड़ा धोना बच्चे को बढ़ाना ये सब भी आपका प्रत्यक्ष आय में आता है नेक्स आता है अप्रत्यक्ष आय क्या होता है इसके अंदर कर वे वस्तुवें या सेवाय आती है जिने प्राप्त करने के लिए परिवार को कुछ मुद्रा खर्च करनी पड़ती ह जैसे मुद्रिक आय के माध्यम से प्राप्त हुआ यह जो आय है उसको हम अप्रत्यक्षा आय कहते हैं जैसे सस्ते दाम में आकरशर या अकरशर जो है कुपसूरत तथा टिकाओ वस्तर खरीदना यह सब चीजे सस्ते दाम में मिल जा रहे है तो हमें थोड़ा सा मुद्रा यूज़ करने पड़े लेकिं यह अप्रत्यक्षा आय कहते हैं तीसरी जो मैंने आय बताई थी वो थी आपकी मांसिक आय तो मांसिक आय क्या होते हैं वास्तर में कोई आय नहीं होती है बलकि मन की संतुष्टी होती है ठीके तो इसलिए इसको मांसिक आय कहते हैं फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट आते हैं परिवार आय के कित्ते स्रोथ होते हैं कौन कौन से स्रोथ होते हैं इनके बारे में बात करना तो ये आपके वेतन हो सकता है जैसे जिन कारियों को करने में मांसिक या श्रम अधिक लगता है उसके प्रतिफल के रूप में मिलने वाली जो आए है उसको वेतनाय कहते हैं मजदूरी जिन कारे को करने में शारिरिक श्रम अधिक लगता है उसको मजदूरी के द्वारा जो आए मिल रहा है वो मजदूरी हो जाती है लगान या किराया इस तरह से भी बिल जाता है ब्याज किसी कोई एक रेड़ी द्वारा उधाली गई मुद्रा के बदले रेड़ दा से एक तरीका का आये है जिसे कभी कभी को कुछ अच्छा कारे करने पर वोनस मीलता है जब मानते हैं बोनस एक मा के वेतन के बराबर दिया जाता है तो ये बोनस हो सकता है रोयल्टी ये एक और नाम आया है रोयल्टी इसको भी आप देखतेंगे जो बोनस ये रोयल्टी एक ही तरह की मानते हैं रोयल्टी बिसेकली लेकर के पुस्तव को लिखने के बदले जो धन राशी प्रकाशत द्वारा दी जाती है उसको हम रोयल्टी कहते हैं फिर आता है पेंशन पेंशन भी एक स्रोत है आपका आये का तो नौकरी में सेवा निर्वत्ती होने के बाद जो कर्मचारी को प्रतिमा एक निश्च्च धनराजी दी जाती है उसको हम पेंशन कहते हैं तो यह पेंशन मिलता है और मुष्वेतन का 50 प्रतिशत क्रमचारी को पैशन पेंशन के रूप में जीवन परियाप्त करने के लिए मिलता है फिर आता है एक और इसे हम ग्राज्यूटी कहते हैं कुछ और भी है जिसे हम उपहार कहते हैं ये इसकी spelling गलत है तो इसके लिए परशानी हुईएगा ये उपहार इसका मतलब है ये उपहार है जिसे जन दिन है या विवाह या कोई भी उत्सब में अगर कोई आपको समंदी या आपके सगे समंदी या रश्टदार द्वारा जो धनराशी दी जाती है उपहार कहते हैं फिर आता है लोट्री में भी क्या होता है लोट्री के टिकेट खरीदने पर जो धनराशी प्राप्त होती है उसको हम लोट्री के द्वारा आय मानते हैं इसके लावा कुछ और प्राप्त राशियां होती है जैसे भत्ता या चात्रवृत्ति इसमें भी आपको धनराशी मिलती है यह आपके परिवार के आय की स्रोथ हो सकते हैं इसमें से कोई भी स्रोथ हो सकता है नीक्स हब बात करेंगे कि जो परिवार की आये हैं। उसको प्रभावित करने वाली कौन-कौन से कारक होते हैं। तो इसमें क्यों को उचत उसां को उप्योग कैसे क्यों हो रही हैं। उस पर भी निर्भा करता है आपकी परिवारिक आये। समधायक सेवाओं को उपयोग या परिवार के भोगवादी प्रवित्ती को भी के द्वारा भी जो आपके आये मिलती है उस पे भी ये आये निधारत होती है उपभोग का ढंग परिवार के सदस्यू का योगदान ये सारे के सारे आपके प्रभावित कारक हैं जो कि परिवार परिवारिक आई को के विध्धी में सहायक जो साधन होते हैं वो कौन काउंस से हो सकते हैं और अच्छी दर से कर रहे हैं तो परिवारिक आई हमारी थोड़ी सी भी बच जाएंगी इसके साथ सा धन का धन का जो है प्रॉपर उपयोग करना फिर इसके साथिव ती उप्योग करना घ्रहणी का कुश्ल प्रबंधन बजट बनाना या रहन चैनका स्तर उचा उठाने का प्रियत्र करना यह सारे के सारे आए या को वृध्दी करने के सहाए की साधन होतै है फिर हम लोग बात करते हैं कि परिवालीव व्य क्या होते ouais। फर वह भाग परिवारीद अविश्यत्ताओं के लिए खर्च किया जाता है उसको हम व्य कहराते हैं ठीक है तो व्य आपके तीन प्रकार के होते हैं एक होता है निश्यत वे दूसरा है होता है अर्ध निश्यत वे और तीसरा होता है अकस्माक या कस्मिक वे या अन्य वे तो ये तीन तरीके तरीकों से हमारा जो परिवार ह वो अपने आय को यूज करता है या खर्च करता है पहला लेके चलते हैं वो है आपका निश्चित व्य यह व्य है जिन्हों जिने प्रतियेक परिवार के अनिवारे रूप से करने पड़ते हैं जैसे मकान का किराया या भोजन या स्कूल फीस बिजली तब पानी का व्य फोन वस्त्र, इधन, पल यह सारे के व्य जो है जरूरी है अनिवारे रूप से परिवार के लिए जरूरी है इसलिए इसको निश्चित व्य कहते हैं अर्द निश्चित व्य क्या होते हैं कुछ ऐसे व्य होते हैं जिने करने करना तो अविशक है परंतु विभिन परिस्थितिय तो में व्याय की जाने वाली साधन राश्य परिवार के आर्थिक स्थिति एवं कुछ समय के परिस्थितियों को ध्यान में लगकर घटाया या बढ़ाया जा सकता है इसको अर्थ निश्चत व्याय कहते हैं इसे कम आय होने पर कम या साधारन भोजन करना करके अपने जीवन करना या आय में विद्धी होने पर बोजन की गुर्वत्तक में विद्धी कर जाना तो यह सब आपके अर्थ निश्चत हैं आप अपनी परिस्थिति के साबसे इसको घटाया या बढ़ा सकते हैं फिर आता है अकस्मिक वे या अन्यवे ये वे ऐसे होते हैं जो अनिर्धार क्यों सब्सक्राइब होते हैं ये वे व्यक्ति के आयाओ इच्छा निर्भर करते रहे हैं नहीं भी करते हैं तो यह अकस्मिक है अपको भूद्य आएगा खर्च करना ही पड़ेगा तो वह ख़ sommute कर दिए और अन्य वह में आते हैं अ πो आपको अभूषाड न मनुरंजन के लिए कुछ वह करना है तो वह आपके इच्छा पर देस्थрий करता है झाल झाल